इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है वो खबर बेहार के मोतिहारी से है जहां पर भीसन हाथसा हुआ है और हाथसे में चार लोगों की जान चली गई है दरसल पूरा मामला मोतिहारी के धाका थानाचेत इलाके का है जहां एक निर्मानाधीन टंकी के सेंट्रिंग खोलने के वक्त चार लोगों की जान चली गई है और परिजनों ने जंकर बावाल काटा है अस्पताल में तोर फोर भी की है इस वक्त जो जानकारियां निकल कर सामने आ रही है मिली जानकारी के अनुसार निर्मानाधीन टंकी का जो है वो सेंट्रिंग खोला जा रहा था और अचानक उसके अंदर जो गैस था उस गैस के वज़ास से चार लोगों की मौत हो गई है घायल इस्तिति में ना जो की इस्ति लेकिन मौके पर मौझूद जो चेकित्सक हैं उनका साब तोर पर कहना है कि जैसे ही पेसेंट लेकर आए गएं सभी की स्टिति जो है वो खत्म के बराबर थी यानि डेड़ हो चुके थे और यहां पर पर परिजन तोरफोर करने लगे तस्वीरे देखिए हम आपको दिखा भी रहे हैं यह मोतिहारी की तस्वीर है धाकान मंडली यह अस्पताल की तस्वीर है जहां पर किस तरीके से चार लोगों की मौत के बाद जो हंगामा हो रहा है वहां की यह तस्वीर एस्कुलूसिव आप देख रहे हैं टूड़े भी हार्मीट पर देखिए सबसे बड़ी है उनके परिजन इस वज़से नाराज हैं कि वहां पर अस्पताल में उनलाया गया और तुरंत इलाज नहीं मिली हालांकि जो मौके पर चिकेटसक मौजूद थे वो अपनी जान बचा कर भागे क्योंकि उगर लोग जो है वो अचानक तुरफोर करने लगे और ये जो तस् उसमें तौरफोर की गई है ये जो तस्वीर आप इस वक्त देख रहे हैं ये तस्वीर मोतिहारी के है और एक हादसे के बाद की तस्वीर है हलांकि इस हादसे में जिन लोगों ने भी जान गवाई है चार लोगों की मौत हुई है उनके परिजन जो है उन पर दुख का बर पहार तूट परा है और जो जानकारिया मिली ये महाबीर ठाकुर धाका के ही लहन महले के निवासी है उनके घर का निर्माना धीन कारे चल रहा था और उसमें ही टंकी का जो है वो सेंट्रिंग खोला जा रहा था दिजदौरान ये हादसा हुई है हलांकि मौके पर जो लोगो जब खोला गया तो अंदर गैस बन चुका था और उसी गैस के वजह से चार लोगों की जान गई है मोतिहारी के धाका में परिजनों ने जमकर बावाल कटा है अस्पताल में भयंकर तोर्फोर की है फिलहाल आपने विहार में उसके साथ बने रहें धन्यवाद